Poco F1 के लिए Cipher OS का लेटेस्ट अपडेट आया हुआ है और मेरी वीडियोस अभी फ़िलहाल लेट देखने को मिल रही हैं। बाकी डिवाइस के भी लेट आ रही रोम्स की वीडियोस, उसके लिए सॉरी क्योंकि वायर कट गया था वाईफाई का, तो उसका प्रॉब्लम है, तो इसलिए उसकी वजह से वीडियो जो पहले बनी हुई थी उन्हीं को मैं अपलोड कर रहा था, अभी लेटेस्ट जो है बना नहीं पा रहा था उतना, तो इसलिए अभी वीडियोस देखने को नहीं मिल रही थी। लेकिन फाइनली अब आपको कंटिन्यू वीडियोस भी देखने को मिल जाएंगे। और इस Cipher OS के बिल्ड में क्या चेंजेस हुए उनके बारे में आपको बताऊंगा इस बिल्ड में कि पिछला जो 2.1 था उसके मुकाबले इस 2.5 में क्या क्या चेंजेस हुए हैं उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा। और पिछला पिक्सल 5 बेस्ड पे था, इस वाला ये वाला जो है Pixel 6 Pro पे बेस्ड ब्लॉक्स जो है आपको मिलते हैं यहाँ पे उसके। तो यहाँ पे आप क्या क्या चेंजेस हो उन सभी के बारे में बताने वाला, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अबाउट फ़ोन के अंदर में Cipher OS version 2.5 मिल जाता है, ऑफिशियल बिल्ड है ये। और डिवाइस नेम पे आप देख सकते हो Pixel 6 Pro देखने को मिल रहा है, जो कि उसके प्रॉप्स आपको ब्लॉक्स मिल जाते हैं। एंड एंड्रॉयड वर्जन 12 है। सिक्योरिटी पैच आपका जनवरी से अब आपका यहाँ पे 5 फरवरी 2022 का कर दिया गया है। सिक्योरिटी पैच हमारा जो कर्नल है वो सिल्वर कोर का 10.8 मिलता है, पिछले में 10.6 था सिल्वर कोर का ही। सेलेनेक्स इन्फोर्सिंग आता है पहले की तरह ही। वही नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर wifi plus hotspot same type पे काम कर, वहाँ पे ना कोई चेंज हुआ है ना ही कुछ दिक्कत है। कनेक्टेड डिवाइस के अंदर भी कनेक्शन प्रेफरेंस में हमारा कास्ट काम कर रहा है। ऐप्स के अंदर जाओगे तो यहाँ पे लॉन्चर के अंदर एक चेंज मिल जाता है कि डबल टैप टू स्लीप अब ऐड कर दिया गया इसके अंदर में, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। वही असिस्टेंट आपका पहले की तरह बिल्कुल वर्किंग मिल जाता है, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। बैटरी के अंदर सेटिंग में कोई चेंज नहीं हुआ, लेकिन बैटरी बैकअप की बात करें तो 2 आवर फुल ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद 67% बैटरी मिली है, जबकि पिछले अपडेट में सेम यूज पे 64% थी। तो थोड़ी सी यहाँ पे फ़र्क बैटरी में पड़ा है, यानी कि बेटर है पिछले के मुकाबले थोड़ा सा। वहीं डिस्प्ले के अंदर जाओगे तो यहाँ पे भी लॉक स्क्रीन के अंदर अब आपको फोर्स स्मॉल क्लॉक मिल जाता है, जो कि आपका लॉक स्क्रीन का क्लॉक है उसको आप छोटी या बड़ी यहाँ से कर सकते हो। इनेबल करते ही छोटी हो जाएगी और डिसेबल करते ही आपकी वापस से बड़ी हो जाएगी। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी जो है प्रॉब्लम था, always on always show time info का, कि पिछले में लो लाइट इशू था, लेकिन इस बार जो है बिल्कुल फिक्स मिल जाता है। तो इस बग को फिलहाल इस अपडेट के अंदर फिक्स कर दिया गया है। और फिर हम नीचे आते हैं तो यहाँ पे नाइट लाइट के नीचे पहले कलर्स नहीं मिलता था, इस अपडेट के अंदर ऐड किया गया, तो कलर्स अब एडजस्ट कर पाओगे यहाँ से, तो ये ऐड कर दिया गया है। और फिर नीचे में स्टेटस बार आइटम्स पहले ये सिस्टम के अंदर हुआ करता था स्टेटस बार ट्यूनर के अंदर में, जो कि अभी यहाँ पे मूव कर दिया गया। स्टेटस बार आइकन्स आपका पूरा यहाँ पे मूव हुआ है, लेकिन जो वोल्टी आइकन का टोगल है तो अब न्यू मिल जाता है, जिसे वोल्टी आइकन आप शो देखने को आपको मिल जाएगा। ये वोल्टी आइकन वाला टोगल आपको न्यू मिलने वाला है। एम्बिएंट डिस्प्ले पहले की तरह रहेगा, इसके अंदर कोई भी चेंजेस हमें नहीं मिलती है। और लोकेशन ये सब काम कर रहा है। साउंड के अंदर भी कुछ चेंजेस हुए हैं, जैसे कि हम नीचे आते हैं तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट साउंड का ये ऑप्शन न्यू ऐड हुआ है इस अपडेट में, और इन कॉल वाइब्रेशन के तीनों ऑप्शन आपको न्यू मिल जाएंगे इस अपडेट के अंदर में। तो यहाँ पे बस यही चेंज हुआ है। माई साउंड एनहांसर पहले की तरह बिल्कुल वर्किंग है, इसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं हुई है।
और फिर सिक्योरिटी में चलते हैं तो सिक्योरिटी के अंदर भी हालांकि आपका पैटर्न साइज़ नहीं मिलता, इसके अंदर पहले की तरह ही है। और अगर हम यहाँ पे फिंगरप्रिंट की बात करें तो ये भी पहले की तरह काम कर रहा है, एनिमेशन मिल जाता है। और यहाँ पे सेटिंग्स में जाते हैं तो सेटिंग्स के अंदर भी कोई चेंजेस नहीं हुआ है। और ये रोम आपका नॉट इनक्रिप्टेड ही है जैसा कि पहले था, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे नॉट इनक्रिप्टेड है। और यहाँ पे हम चलते हैं इसके मोनेट इंजन की तरफ, तो मोनेट भी आपका पहले की तरह कुछ भी न्यू ऐड नहीं हुआ है और ट्रैफिक इंडिकेटर भी अच्छे से काम कर रहा है। वॉलपेपर एंड स्टाइल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे भी ये सब कुछ पहले की तरह थीम्ड आइकन एंड वॉलपेपर जैसे पहले मिलते थे वही सभी वॉलपेपर्स मिल जाते हैं, यहाँ पे भी कोई चेंज नहीं है। नोटिफिकेशन सेम रहेगा, एक्सेसिबिलिटी के अंदर एक्स्ट्रा डीम आपको मिल जाता है पहले की तरह। डिजिटल वेलबींग आपका अच्छे से काम कर रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी दिन से जो मैं इसे यूज़ कर रहा था, वीडियो बस नहीं कर पा रहा था, बाकी यहाँ पे काम कर रहे हैं अच्छे से। सिस्टम के अंदर चलें तो जेस्चर आपको मिल जाएगा इसके अंदर में पहले की तरह है। और जेस्चर के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन में हालांकि सेंसिटिविटी सेटिंग में कोई भी चेंजेस नहीं मिलता, लेकिन अगर आप थ्री बटन नेविगेशन यूजर हो तो भी अच्छे से यूज़ कर पाओगे, कोई दिक्कत इसके अंदर भी हमें नहीं मिलने वाली है। और फिर यहाँ पे सारी चीज़ें सेम है, स्वाइप टू स्क्रीनशॉट भी पहले की तरह है, हालांकि डिलीट का ऑप्शन अभी भी नहीं मिलता, लेकिन कैप्चर मोड यानी लॉन्ग स्क्रीनशॉट वो सब आपको मिल जाएगा, लेकिन चेंज यहाँ पे ऐसे कुछ नहीं है। अपडेटर भी पहले की तरह मिल जाता है यहाँ पे अपडेटर आपको। और पहले यहीं पे सिस्टम यूआई ट्यूनर का ऑप्शन था जो अभी स्टेटस बार के अंदर डिस्प्ले के अंदर मूव किया गया स्टेटस बार आइटम्स, और बाय डिफॉल्ट इनेबल रहता था पहले डेवलपर ऑप्शन, अब इनेबल नहीं है। एंड गूगल डिस्कवर में ऐसी कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल स्मूथ मिल जाता है। स्टेटस बार के अंदर भी यूआई लैग ऐसा कुछ नहीं मिलता है, जैसा पहले स्मूथ था उसी तरीके से हल्के फुल्के बस फर्क आपको देखने को मिलेगा, ऐसा कोई हैवी नहीं देखने को मिलता। हालांकि टाइल्स भी आपको कोई न्यू देखने को यहाँ पे नहीं मिलती है। और बाय डिफॉल्ट ही हमें रिस्टार्ट एडवांस रिस्टार्ट मिल जाता है पावर मेन्यू के अंदर में। एंड यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग की अगर हम बात करें तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग की सेटिंग्स आपको बिल्कुल सेम पहले की तरह मिल जाती है। यहाँ पे अगर हम इसका यूआई देखें तो वो भी फिलहाल ऐसे पहले ही जैसा है, लेकिन यहाँ पे आपका जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको पहले जैसा ही मिल जाएगा। यूआई जैसे कि लैग की बात करें तो आपको हल्के फुल्के पहले की तरह ही मिलने वाले, हैवी लैग पहले भी नहीं था। एंड वॉल्यूम पैनल भी सेम ही मिल जाता है, इसके अंदर भी कोई चेंज नहीं है। और ऐप ओपनिंग की बात करें तो ये भी बिल्कुल स्मूथ ही ओपन हो जाता है, तो कुछ थोड़े से हैवी एप्लीकेशन पे हल्के फुल्के एनिमेशन लैग मिलते हैं, बाकी हैवी बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, हल्के फुल्के ही रहते हैं। और रिसेंट में जैसे कि आप देखोगे तो नीचे जो ऑप्शन मिलता है स्क्रीनशॉट और क्लियर रोल का, तो ये मिल जाएगा। और आइकन पे होल्ड करोगे तो किल मिल जाता है, single kill and split screen मिल जाता है। फ्री फॉर्म अगर आपको चाहिए तो फिर डेवलपर ऑप्शन पे आपको जाकर के इनेबल करना पड़ेगा, तो वहाँ से यूज़ कर पाओगे। बाकी ये स्प्लिट स्क्रीन बिल्कुल अच्छे से सपोर्टेड एप्लीकेशन पे काम कर रहा है, तो यहाँ पे दिक्कत नहीं है। और कॉलिंग की तरफ चलते हैं तो कॉलिंग के अंदर वॉल्टी काम कर रहा है, वीडियो कॉल का बग रहेगा। बाकी Bluetooth audio, media and calling दोनों पे यूज़ कर सकते हो। वाईफाई कॉलिंग इनेबल कर लेना, वो भी बिल्कुल इस तरीके से काम कर रहा है। और वीडियो कॉल के लिए कोई ऐप के थ्रू आप आराम से वीडियो कॉल कर सकते हो। एंड कैमरा आपका पहले वाला नॉर्मल कैमरा ही मिलता है इसके अंदर में। और जीके में इंस्टॉल कर लेना, ये भी अच्छे से काम करे। एफएम इसके अंदर बिल्कुल वर्किंग मिल जाता है, हालांकि इसके अंदर GApps Included के साथ ये बिल्ड आता है, लेकिन गूगल फोटोज़ इसके अंदर नहीं मिलता। अगर इंस्टॉल भी करोगे तो भी अनलिमिटेड स्टोरेज इसके अंदर नहीं मिलता है, करना पड़ेगा। प्ले स्टोर लेकिन सर्टिफाइड आ जाता है तो बिल्कुल सेफ्टी नेट पास है यहाँ पे। तो बैंकिंग ऐप आप विदाउट रूट भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के। और अगर हम यहाँ पे बात करते हैं इसके विजेट्स के बारे में तो विजेट्स में भी यहाँ पे चेंज हुआ कि क्लॉक के अब दो ही विजेट्स मिलते हैं एसपी वाले जो नॉर्मल थे। तो हालांकि इसके अंदर आप गूगल क्लॉक जो है इंस्टॉल कर लेना एक बार, तो आपको क्लॉक के विजेट्स देखने को मिल जाएंगे, लेकिन बाय डिफॉल्ट अब नहीं मिलता जो कि पहले मिल रहा था। और एन टू स्कोर हमें यहाँ पे इस बार थ्री लाख एटी एट थाउजेंड मिला है, पिछले अपडेट में फोर लाख ट्वेंटी थ्री थाउजेंड था, यानी कि यहाँ पे कम देखने को मिल रहा है पिछले के मुकाबले। और सी पी यू थ्रोटलेट की बात करें तो इस बार 75% मिला, जबकि पिछले में 78 है, जो कि आसपास ही देखने को मिल रहा है। गीकबेंच स्कोर इस बार सिंगल में 466 मिला है, मल्टी के अंदर 1324, जबकि पिछले में सिंगल था 469 और मल्टी में 2045। मल्टी पिछली बार ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिला था। और गेम की अगर हम बात करें तो गेम की ग्राफिक आपको बिल्कुल सेम पहले की तरह ही मिल जाती है, जैसे पहले अनलॉक मिलती थी, यानी कि डिफॉल्ट जैसे कि अनलॉक रहती है पोको में, उसी तरीके से मिल जाता है। यहाँ पे स्मूथ पे एक्सट्रीम तक आपको मिलेगा, बाकी पे सभी पे एचडीआर तक अल्ट्रा ही मिलता है। तो हम स्मूथ एंड यहाँ पे एक्सट्रीम पे ही खेल रहे हैं। और परफॉर्मेंस की अगर बात करूँ तो जैसे पिछले अपडेट में आपको बताया था कि परफॉर्मेंस इसके अंदर अच्छी मिल जाती है, तो इस बार भी मुझे थोड़ी अच्छी ज़रूर मिली है, लेकिन इसके अंदर ज़्यादा देर जैसे खेलते हैं तो उस टाइम पे आप लैगिंग फील होने लग जाता है, तो एक दिक्कत आपको देखने को मिलेगी इस अपडेट में, जो कि पिछले में ऐसा कुछ तो फिलहाल मुझे नहीं नज़र आया था, लेकिन इस बार थोड़ा सा जैसे टाइम होता है, यानी कि 2 से 3 टी डी एम आप समझ लो कि उसके बाद थोड़ा सा फ़र्क देखने को मिल जाता है गेमिंग के अंदर में, कि क्लोज रेंज फाइट्स में आपको थोड़े से लैग्स फील होते हैं, बाकी फिर भी वैसे आपको अच्छा ही देखने को मिल जाता है इसके अंदर में। और ये लैग ज़्यादा लंबा नहीं चलता, थोड़ी देर तक रहता है, उसके बाद फिर सही हो जाता है, इस तरीके से रहता है, यानी कि बिल्कुल ही कंटिन्यू नहीं रहेगा कि कंटिन्यू लैग ही लैग करता ही रहेगा, फिर ऐसा नहीं रहता। तो जैसे आपको पता है हल्का फुल्का रहता है, फिर सही हो जाएगा, इस तरीके से ही दिक्कत करता है जब लंबा थोड़ा खेल लेते हो। तो बस यही था, यही सारी चीज़ें हैं जो कि हमें इसके अंदर चेंज देखने को मिल जाता है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। और कोई Comment अगर आपको कुछ पूछना होगा तो Comment आप कर सकते हो वहाँ पे, एंड टेलीग्राम का भी लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।